असलाम उलेकम एवरिवान वेलकम टू मैं चैनल आज मैं बना रही हूं अफगानी ओमलेक इसे मैं ब्रिक पास में बना रही हूं जो मेरी चैनल पर नए है वो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें चलिए इसके इंग्रीडिया देखते हैं यह पटेटोस है अनियन और तीन अंडे लिया है मैंने पटेटोस को मैंने छोटा छोटा काट लिया था अब मैं उनको तेल पे डालूंगी और इन्हें मैं फ्राइब करूंगी इसमें ज़्यादा इंग्रीडियेंस नहीं पटते हैं आलू को हम तब तक फ्राइब करेंगे जब तक यह लाइट गोल्डन कलर के हो जाएंगे इसके उपर मैं आप चॉप की हुई अनियन भी राल दूँगी और उसे भी थोड़ी देट तक फ्राइब कर लूँगी मैंने अनियन को छूटा छूटा कट करके रख दिया था अलू और प्याद अच्छे से फ्राइब हो गये हैं मैं इसके उपर थोड़ा सा नमक एड़ करूँगी अब मैंने एक स्मॉल साइज का टमाटर चॉप करके रख दिया था वो भी मैं इसके साथ एड़ करके थोड़ा सा उसे पका लूँगी ये एक ऐसा ओमलेट है या एक ऐसी रिसिपी है जिसमें बहुत ही ज़्यादा कम स्पाइसे एड़ होते है अब मैंने इसमें एक चममच काली मिर्च का पाउडर एड़ किया है क्योंकि इसमें लाल मिर्च एड़ नहीं होती है इसे मैं थोड़ा पकाऊंगी मैं ये सिर्फ तीन लोग के लिए बना रही हूँ तो सिर्फ तीन अंडे ही मैं इसमें एड़ करूंगी आप चाहें तो और भी अंडे एड़ कर सकते हैं अब अंडूं के उपर मैं थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च जो है वो डाल दूँगी उससे इनकी गानिशन भी हो जाएगी और टेस्ट भी अच्छा लगेगा और उपर से मैंने इनके उपर हरी मिर्च कट करके एड़ कर दी है इसको मैं डकन से बंद करूंगी और जिम पर रखके थोड़ा पकाऊंगी अगर आपको मीर्च वेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजएगा और कमेंट कीजएगा